दोस्तों, आप जुड़े हैं sundar bihar से और देखिए बहुत सारे हमारे फ्रेंड कहते हैं कि मैं मछली का शिकार करने जाता हूं बड़ा मछली के लिए और छोटी मछलियां खाती हैं। तो एग्जाम्पल में मैं दिखाता हूं आपको। यहाँ देखिए ये नदी का सीन है दोस्तों, और एग्जाम्पल में देखिए यहाँ पर वो वाइट कलर का जो दिख रहा है वो चारा है, और यहाँ भी जो वाइट कलर का दिख रहा है ये भी चारा है। तो प्रैक्टिकल दिखाना ज़रूरी होता है दोस्तों। आप देखिए इस वीडियो में मैं थोड़ा सा दिखा रहा हूँ छोटा, ये देखिए छोटा चारा है, ध्यान से देखिएगा हाथ में, और डालूंगा तो देखिए देखिए इसको छोटी मछलियाँ लेके भागेगी, ले गई ना। अब फिर से देखिए, फिर से ले गई, अब फिर से देखिए दोस्तों। अब देखिए मेरे हाथ में, ये देखिए मेरे हाथ में थोड़ा सा बड़ा और लंबा चारा है, इसको भी मैं पानी के अंदर डालता हूँ और देखिए क्या होता है। इसको भी ले गई, लेकिन अब ये बड़ा चारा है, देख रहे हैं ना, बड़ा चारा है, और इसको पानी में मैं डालता हूँ, देखिए क्या होता है। ये देखिए बहुत सारी मछलियाँ आईं, लेकिन उनको चारा ले करके जाने में दिक्कत हुआ क्योंकि बड़ा चारा है। तो दोस्तों जब भी आपको बड़ी मछली का शिकार करना है बड़ा चारा डालिए, छोटी मछली का शिकार करेंगे छोटा चारा डालिए, तो आपको मछली का शिकार होगा। हो सकता है कि बड़ा चारा हो तो मछलियाँ थोड़े थोड़ा थोड़ा छोटी मछलियाँ काट के खाएंगी, लेकिन शिकार में आएगी तो आपको बड़ी मछली। एक बार मैं फिर से दिखाता हूँ आपको। यहाँ एग्जाम्पल में देखिए वीडियो में दो बड़ा चारा दिखाई दे रहा है और मछलियाँ तो हैं, देखिए छोटी मछलियाँ आप देखेंगे वीडियो में मछलियाँ हैं, हल्का हल्का दिखाई दे रहा है, लेकिन चारा नहीं खा रही है। इसका वजह है चारा आपका जो है बड़ा है, लेकिन मैं जब छोटा चारा डालूंगा तो क्या होता है देखिए, ले गई मछली। तो दोस्तों ये प्रैक्टिकल दिखाना ज़रूरी था। चारा छोटा डालेंगे छोटी मछलियाँ खाएंगी, बड़ा चारा डालेंगे बड़ी मछलियाँ खाएंगी। जो rohu, ग्रास, katla इस तरह की मछली का शिकार करना है तो आपको बड़ा चारा डालना ही पड़ेगा, नहीं तो छोटा चारा रहेगा। और इसमें एक चीज़ ख्याल करना है, जो आटा आपने लिया है, जो चारा आपने बनाया है, उसको आपको टाइट रखना पड़ेगा। ये हमने बिल्कुल नरम रखा है छोटी मछलियों के लिए, तो देखिए, और जो हमने बड़ा चारा डाला है वो आटा थोड़ा हार्ड है, सख्त है, तो देखिए ये छोटी मछलियाँ लेकर के गई। तो दोस्तों ये प्रैक्टिकल वीडियो था आपको दिखाने के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। ओके दोस्तों, sundar bihar देखने के लिए धन्यवाद। Thank you, शुक्रिया।